नमस्कार, city post live के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष। आपके लिए बड़ी खबर है, जी हां, उसी नेता के बारे में खबर है जिसको सबसे ज्यादा आप देखते हैं, anant singh, mokama के बाहुबली विधायक anant singh. anant singh के बारे में सोचा जा रहा था कि क्या कांग्रेस उनको उम्मीदवार बनाएगी। कांग्रेस अगर उम्मीदवार बनाएगी तो सत्ता पक्ष हमलावर होगा, क्योंकि उनका आपराधिक रिकॉर्ड है और इसी बात को लेकर संशय बना हुआ था। वैसे anant singh तो ताल ठोककर दो महीने से चुनाव प्रचार कर रहे हैं और अपने को कांग्रेस प्रत्याशी भी बता रहे हैं, कांग्रेस पार्टी का भी प्रचार कर रहे हैं। तो anant singh ने जो भूमिका निभाई थी patna के गांधी मैदान में आयोजित कांग्रेस की रैली को सफल बनाने में, उसको ध्यान में रखते हुए कांग्रेस पार्टी ने उनका टिकट फाइनल कर दिया है। लेकिन ये टिकट उनको नहीं मिला है, उनकी पत्नी को मिल गया है। तो पति को मिले या पत्नी को मिले बात बराबर है, लेकिन अब सीधे ये आरोप नहीं लगाया जा सकेगा कि एक बाहुबली आपराधिक पृष्ठभूमि के उम्मीदवार को राहुल गांधी ने गले लगा लिया है, क्योंकि राहुल गांधी ने गले लगाया है anant singh की पत्नी को, उनको कांग्रेस पार्टी में शामिल किया है और टिकट भी उन्हीं को दी जाएगी। यानी anant singh चुनाव प्रचार करते नजर आएंगे, मैदान में नजर आएंगे, अपने दुश्मनों को ललकारते नजर आएंगे, लेकिन लड़ाई जीतेंगी उनकी पत्नी पूनम, उनकी पत्नी नीलम, नीलम सिंह, क्योंकि नीलम सिंह पहली बार राजनीति में आ रही हैं, पहली बार वो चुनाव लड़ रही हैं, लेकिन राजनीतिक सक्रियता उनकी कोई नई नहीं है। anant singh जब पिछले विधानसभा चुनाव के दौरान जेल में थे, तब उनकी पत्नी ने ही उनके लिए चुनाव प्रचार किया था, घर घर जाकर वोट मांगा था और वो राजनीति को बखूबी समझती हैं। anant singh से दो महीना पहले ही हमने बातचीत की थी और ये खुलासा दो महीना पहले ही कर दिया था कि anant singh चुनाव नहीं लड़ेंगे, anant singh की पत्नी को कांग्रेस का उम्मीदवार बनाया जाएगा और उस खबर पर अब कांग्रेस पार्टी की मुहर लग गई है। जी हां, anant singh की पत्नी कांग्रेस पार्टी ज्वाइन कर चुकी हैं और ये दिल्ली में ज्वाइनिंग हुई है और अब खबर आ रही है कि उनको टिकट भी मिल रहा है। तो आप पहले सुनिए कि anant singh ने दो महीना पहले city post live के साथ खास बातचीत में किस तरह से संकेत दिया था कि उनकी पत्नी उनकी जगह चुनाव मैदान में उतर सकती हैं मुंगेर से। पार्टी में तो ये भी मांग उठ रही है आपके समर्थकों की कि आपकी मैडम को चुनाव लड़ाया जाए।
तो उसमें क्या दिक्कत है? मैडम भी लड़े तो कोई दिक्कत हमको नहीं है।
मैडम को राजनीतिक अनुभव है?
अनुभव की कोई विदेश से पढ़ के आया है क्या? अनुभव वाला कुल के देखिए रहे हैं, ओकरा तो कुल से होशियार है ये है।
तो हमारा विश्वास है मैडम पर पूरा।
पूरा विश्वास है, समूचे हम जेल गए, कुल क्षेत्र में वोट वह मांगा है।
तो आप जब जेल में थे तो पूरा चुनाव उन्होंने, आपकी मैडम ने संभाला।
हाँ, मैडम ने सगरो वोट मांगा घूर घूर के, आप नहीं जान रहे थे।
नहीं, हम जानते हैं, आपसे पूछ रहे हैं।
हाँ,
तो मैडम संभाल सकती है, मैदान में जाकर ताल ठोक सकती है।
हाँ, सब हारे कहा बात है, जनता जो सेवा करेगा वो हमरा अच्छा लगता है, जो नहीं करेगा भैया कुल खाना खाता है, कुल खिलाता है, बनवाता है, तो हमको लगता है कि वो लायक है।
तो आपने सुन लिया, anant singh कह रहे हैं कि वो नई थोड़े हैं, जब हम जेल में थे पूरा चुनाव उसी ने लड़ा, पूरे चुनाव की कमान उसी ने संभाली। और वैसे भी anant singh भले अभी चुनाव प्रचार कर रहे हैं, लेकिन उनके चुनाव प्रचार के खर्चे का सारा ब्यौरा, सारा रिकॉर्ड, सारी तैयारी उनकी पत्नी ही करती हैं। तो उनकी पत्नी भले मीडिया में नहीं आई हैं, सुर्खियां, सुर्खियों में कभी नहीं आई हैं और राजनीतिक अखाड़े में नहीं उतरी हैं, लेकिन अपने पति के बहाने, अपने पति की मदद करने के बहाने वो राजनीति के हर चाल से वाकिफ हैं। जी हाँ, तो आज मैं आपको बता देता हूं कि पहली बार anant singh की पत्नी मुंगेर से चुनाव में उतरेंगी, चुनाव मैदान में उतरेंगी और ललन सिंह का मुकाबला anant singh से नहीं बल्कि उनकी पत्नी से होगा। ये दिगर बात है कि anant singh जी जान लगा देंगे अपनी पत्नी को जिताने के लिए, क्योंकि anant singh का मकसद चुनाव जीतना कम, ललन सिंह को हराना ज्यादा है। और ललन सिंह की हार इतनी आसान नहीं है। जिस तरह से माहौल एनडीए के पक्ष में हो गया है, दो महीना पहले, तीन महीना पहले अलग बात थी, लेकिन अभी जिस तरह से माहौल बदल गया है, एनडीए के पक्ष में हवा बन गई है, ऐसे में ललन सिंह को हराना कोई आसान काम नहीं होगा। लेकिन अब जब anant singh खुद चुनाव मैदान में सीधे नहीं उतर रहे हैं, अपनी पत्नी को उतार रहे हैं, तो चुनाव जीते या हारे, सीधे उनको हारने वाला खिलाड़ी कहा नहीं जा सकेगा। ये राजनीतिक समझ की बात है। तो anant singh अपनी पत्नी को चुनाव मैदान में उतार रहे हैं, ये बड़ी खबर थी आपके लिए, इसलिए हम दे रहे हैं। और औपचारिक ऐलान अभी तक नहीं हुआ है कि वो उम्मीदवार होंगी कांग्रेस की, लेकिन हमारे पास जो सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है, anant singh की पत्नी ज्वाइन कर चुकी हैं कांग्रेस और उनको अगले एक दो दिनों में कांग्रेस प्रत्याशी मुंगेर से घोषित कर दिया जाएगा। आपको ये खबर अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ खूब शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत आभार। नमस्कार।